हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Rabs Kitchen में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं nylon sev. बेसन की जो nylon sev होती है बहुत ही कुरकुरी बनेगी और बिल्कुल होटल जैसी बनेगी। तो मैंने ले लिया है बेसन, 2 बाटी जितना बेसन। उसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूंगा, ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी है, उसकी टेस्ट नहीं आनी चाहिए। एकदम थोड़ी सी हल्दी डालनी है और थोड़ा सा नमक डाल देना है। दोनों चीज़ डाल के उसमें हम डालेंगे। उसके बाद में थोड़ा सा एक बड़े चम्मच जितना तेल, आपके बेसन के हिसाब से आप उसमें तेल डाल दीजिए और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये तीनों चीज़ें डाल के हमको उन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। पूरा बेसन में तेल, नमक और हल्दी तीनों अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। बहुत ही कुरकुरी sev बनेगी। जैसे मैं स्टेप बताता हूँ वैसे फॉलो कीजिए और एंजॉय कीजिए। इसको हम यूज़ करते हैं कभी भी, जैसे कि गुपचुप के साथ, पानी पूरी के साथ, या फिर मतलब sev पूरी के साथ में। sev तो आपको पता ही होगा। उसके बाद में कहीं भी आप यूज़ कर सकते हो, किसी भी चाट में, या फिर वैसे भी आप चाय के साथ में भी इस namkeen को खा सकते हो। उसके बाद में मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगा और उसका एक आटा बना लूँगा। थोड़ा सा गीला आटा बनाना है, थोड़ा लूज़ आटा बनाना है। थोड़ा देखिए मैंने मेरा आटा कैसा बना है, वैसे आटा बनाना है और इसको तेल लगाते रहना है ताकि आपको हाथ को कम चिपके, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है आपको, जो भी आपके पास साँचा या मोल्ड होगा उसको ले लेना है। उसको पूरे पार्ट्स को आपको तेल अप्लाई कर देना है। पूरे पार्ट को ऑयल अप्लाई कर दीजिए अच्छे से, ताकि वो बाद में चिपके ना और आपको धोने को भी आसानी जाए, ठीक है। मैं पूरा खोल देता हूँ और उसको अप्लाई कर देता हूँ। इससे को बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगी और पूरा एकदम जो आपका क्रंचीनेस आएगा वो भी अच्छा रहेगा, ठीक है। तो मैं पूरी तरीके से उसको अप्लाई कर देता हूँ। तब तक आप क्या कीजिए, एक कढ़ाई में ऑयल गर्म करने को रख दीजिए। उस ऑयल को उतना गर्म होने दीजिए, मीडियम फ्लेम पे ही रखिए और थोड़ा सा गर्म होने दीजिए जब तक हम sev के लिए इसको लोड ना कर ले। तो तब तक हम लोड कर लेते हैं इस सांचे को या फिर मोल्ड को, जो भी आप बोलते होंगे, उसमें पूरा भर दीजिए और लोड करके उसको बंद कर दीजिए। और बंद करने के बाद जो हमने ऑयल रखा है कढ़ाई में और मीडियम फ्लेम पे, उसमें हम डायरेक्ट डाल देंगे। पटाख से डाल देना है, sev जल्दी ही तैयार हो जाएंगी। और जब ये तैरने लगे, बबल्स आना बंद हो जाए और थोड़ा सा येलोइश कलर आ जाए, तभी आपको निकाल लेना है। ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, वरना ये लाल हो जाएगी और बिल्कुल बढ़िया नहीं लगेगी। एकदम जैसी होटल की है वैसे लगने के लिए जैसे ये तैरने लगे, बबल्स आना बंद हो जाए, आप निकाल लीजिए और निकाल के टिश्यू पेपर पर रख दीजिए और आपकी sev एकदम तैयार है। एकदम बढ़िया बनेगी। ट्राई करके देखिए, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कैसी बनी। अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, नहीं लगे तो डिसलाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए मेरी sev एकदम बढ़िया बन चुकी है ना।
अब इसको मैं क्रश कर दूंगा और एक बाउल में बना दूंगा। तो देखिए बढ़िया से एकदम sev यूज़ करिए आप, कहीं भी पानी पूरी में यूज़ करिए या चाट पपड़ी में यूज़ करिए या वैसे ही खाइए, बहुत ही बढ़िया बनती है। चलिए thank you.